सब्सक्राइब करें हमारे IT Guruji channel को और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो सबसे पहले अपने इनबॉक्स में पाने के लिए।
Hello friends, welcome to IT Guruji. और अभी हम चैप्टर नंबर एट करेंगे। चैप्टर नंबर एट का पार्ट टू करेंगे। तो इसमें कुछ ही क्वेश्चन हैं जो रैंडम हैं, जो पिछले वाले वीडियो में नहीं हैं। तो दो चार क्वेश्चन हैं, आप देख लीजिएगा। अभी शुरू करते हैं अपने। तो दोस्तों वीडियो देखने के बाद लाइक ज़रूर कर दें। आप लोग वीडियो देख लेते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें वीडियो को। चलिए शुरू करते हैं असेसमेंट नंबर एट का पार्ट टू। फर्स्ट जो क्वेश्चन है, एसएसओ सुविधा का मुख्य लाभ क्या है? तो all of the above, fourth number इसका आंसर है। भामाशाह कार्ड हेतु पंजीकरण किस माध्यम से किया जा सकता है? तो दोनों जो माध्यम है वो वैलिड है इसके लिए, ई मित्रा कियोस्क और भामाशाह की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उससे हम कर सकते हैं। आधार कार्ड में कितने अंक शामिल होते हैं? तो वहाँ पे चार चार के तीन पेयर होते हैं, तो बारह डिजिट होते हैं टोटल आधार कार्ड में। और फोर्थ नंबर है, भामाशाह योजना में डीबीटी का पूरा नाम क्या है? तो इसका मतलब है direct benefit transfer. Fourth number अपना क्वेश्चन आंसर हो जाएगा, सॉरी। और फिफ्थ नंबर है, ईपीडीएस प्रणाली के संदर्भ में बीपीएल का पूरा नाम क्या है? तो बीपीएल का पूरा नाम है बिलो पॉवर्टी लाइन। एसएसओ का पूरा नाम क्या है? तो single sign on. Seventh number है कि सामान्य बीमारी के तहत बीएसबीवाई में बीमा राशि है जो क्या मिलती है? तो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ जो है सामान्य बीमारी के लिए मिलते हैं बीएसबीवाई में। तो फर्स्ट नंबर हमारा आंसर हो जाएगा। और उसके बाद है बेरोजगारों को पंजीकृत करने के लिए बी आर एस वाई ऋण राशि के तहत दिए जाने वाली ब्याज दर क्या है? तो यह है चार परसेंट। नौवां क्वेश्चन है हमारा, एसएसओ के माध्यम से नागरिक किन सुविधाओं के लाभ ले सकते हैं? तो डिजिटल गवर्नमेंट सर्विसेज हैं जो, उनका जो लाभ हम ले सकते हैं एसएसओ के थ्रू। और अभी लास्ट और फाइनल क्वेश्चन, ईपीडीएस पोर्टल और ये जो पोर्टल दे रखा है food dot raj dot N I C dot I N में कौन सी सुविधा उपलब्ध नहीं है? तो भामाशाह की जो लिस्ट है वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं होती है, बाकी सारी चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल होती हैं। तो हमारे दस के दस क्वेश्चन पूरे। अभी हम करते हैं फाइनल सबमिट। तो यहाँ पर दस के दस हमारे जो क्वेश्चन हैं वो बिल्कुल करेक्ट हैं। तो दोस्तों वीडियो कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में।